Hello student, welcome to our channel. आज के ट्यूटोरियल में हम लोग देखेंगे O level के web designing and publishing के कुछ मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन जो आपके आने वाली चौदह तारीख को आपका एग्ज़ाम है O level का, जिसमें M2-R5 आपका सब्जेक्ट है web designing and publishing. तो इसके कुछ क्वेश्चन हम लोग देखेंगे। ये सारे क्वेश्चन आपके प्रीवियस ईयर के क्वेश्चनों में आए हुए हैं, आ, क्योंकि आपका पैटर्न चेंज हो चुका है। अब जो पैटर्न आपका चल रहा है वो एमसीक्यू बेस है। तो इसमें हम लोग देखेंगे, ये फर्स्ट पार्ट है हमारा जिसमें हम लोग 50 क्वेश्चन देखेंगे। नेक्स्ट पार्ट में हम लोग नेक्स्ट 50 क्वेश्चन देखेंगे। तो 100 क्वेश्चन हम लोग कंप्लीट करेंगे इसमें। एंड ये सारे क्वेश्चन आपके मोस्ट इंपॉर्टेंट हैं, सारे आपके प्रीवियस ईयर के जो Question Paper हैं आपके nielit O level के वही हैं, तो आप चेक कीजिएगा। तो सबसे पहले क्वेश्चन की हम लोग बात करते हैं। तो सबसे पहला क्वेश्चन है the correct sequence of HTML tag for starting a web page. Web page जब आप स्टार्ट करते हैं, किसी भी टेक्स्ट एडिटर पे आप राइट अप करना स्टार्ट करेंगे तो आपका सीक्वेंस क्या रहता है उनका। तो सबसे पहले आपका एचटीएमएल आता है, देन हेड आता है, फिर उसके बाद आपका टाइटल आएगा, एंड उसके बाद आप क्या करते हैं, इसमें बॉडी जो है आपका वो जनरेट होता है। तो इसका जो राइट आंसर की अगर हम बात करेंगे तो वो आपका क्या होता है, HTML head, title and body. तो इसमें जो आंसर आपका है वो है आपका डी, डी ऑप्शन जो है वो राइट है आपका। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका we can write HTML code using. HTML code को आप किसके थ्रू राइट अप कर सकते हैं? वीएलसी मीडिया है और नोटपैड प्लस प्लस है, माइक्रोसॉफ्ट पावर पॉइंट है या नन ऑफ दीज है। तो आप कोई भी टेक्स्ट एडिटर पे एचटीएमएल का कोड लिख सकते हैं एंड उसके बाद आप उसे डॉट एचटीएमएल से सेव करेंगे, देन उसके बाद आप उसमें ब्राउजर पे उसे रन करेंगे। तो यहाँ पर जो आपका टेक्स्ट एडिटर दिया हुआ है नोटपैड प्लस प्लस है, नोटपैड है, नोटपैड प्लस प्लस है, सबलाइम है, वीएस कोड है, ये सब आपके क्या हैं एचटीएमएल क्रिएट करने के लिए टेक्स्ट एडिटर है। तो इन पे आप डायरेक्टली राइट अप कर सकते हैं एचटीएमएल का कोड। तो इसका आंसर है आपका बी। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं हम लोग, which tag is use to display pre formatted text. Pre formatted text का मीनिंग है कि पहले से जो फॉर्मेट है, आपने स्पेस दिया है जब आप टेक्स्ट एडिटर पर राइट अप कर रहे हैं, आपने नेक्स्ट लाइन दी है या कुछ भी आपने दिया है, वही फॉर्मेट आप चाह रहे हैं कि ब्राउजर पे आपको दिखे। तो उसके लिए आप एचटीएमएल में टैग जो यूज करते हैं वो या तो प्री, कौन सा टैग यूज करेंगे, pre, pre for, pre text, pre format. तो आपके पास जो टैग होता है उसमें होता है प्री टैग। प्री से स्टार्ट करेंगे, कुछ भी आप लिखेंगे, प्री से क्लोज कर देंगे। तो फॉर्मेटिंग आपको जैसी आपने टेक्स्ट एडिटर लिखोगे सेम फॉर्मेटिंग आपको वो आउटपुट में भी रिटर्न करके देगा ब्राउजर पे। Which of the following is the correct syntax for referring the external style sheet. अगर आपको एक्सटर्नल स्टाइल शीट को लिंक कराना है तो उसके लिए आप कैसे लिखेंगे? एचटीएमएल के अंदर आपको इनबिल्ड करता है स्टाइल शीट को, तो वो आप कैसे करेंगे? तो उसके लिए आपके पास ये डिफरेंट ऑप्शन है, जिसमें आपका मेन ऑप्शन है ये Link R E L style sheet, type text oblique C S S, then H R E F के अंदर आप उस फाइल का नेम देंगे जिस फाइल को आप, जो आपकी एक्सटर्नल सी एस एस होगी। और एक्सटर्नल सी एस एस आप याद रखिएगा वो डॉट सी एस एस से आपकी क्या होती है, स्टोर होती है। ये भी एक क्वेश्चन हो सकता है आपका, एक्सटर्नल सी एस एस को आप किस एक्सटेंशन से सेव करेंगे, तो dot C S S. And C S S की फुल फॉर्म होती है आपकी कास्केडिंग स्टाइल शीट। तो इसका आंसर आपका डी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है which type of JavaScript language is. JavaScript आपकी किस टाइप की लैंग्वेज है, ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड है, ऑब्जेक्ट बेस है, असेंबली लैंग्वेज है या हाई लेवल लैंग्वेज है। तो आपकी जो जावा है वो है object oriented, object based language. Object base हम लोग बोलेंगे, ओरिएंटेड नहीं बोलेंगे इसको, क्योंकि ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड तो आपकी जावा होती है, ऑब्जेक्ट बेस जो लैंग्वेज है वो है आपकी JavaScript. JavaScript is object base, object के थ्रू ही आपका वर्क इसमें परफॉर्म होता है। In JavaScript the x triple equal to y statement implies that triple, देखो दो कंडीशन होती है, एक तो आपका डायरेक्ट इक्वल टू होता है, इन दोनों में डिफरेंस आपका पूछ सकता है कि double equal to and triple equal to में क्या होता है। डबल इक्वल टू में मान लीजिए मैंने दो नंबर लिखे हैं, एक्स की वैल्यू मैंने यहाँ पर लिखा है ए टेन लिखा हुआ है एंड वाई की वैल्यू मैंने लिखी है डबल कोट के अंदर, ये मैंने डबल कोट के अंदर इसको लिखा है टेन। तो दोनों में क्या आपका आउटपुट रिटर्न करेगा, इसी से समझिए। अगर आप डबल इक्वल टू की बात करें, डबल इक्वल टू में केवल वो वैल्यू चेक करता है कि दोनों वैल्यू सेम है नहीं, तो इसमें जो रिजल्ट देगा वो ट्रू दे देगा और इसमें आपका रिजल्ट जो दे देगा वो फॉल्स दे देगा। फॉल्स का मतलब ये आउटपुट में फॉल्स है, क्यों? ट्रिपल इक्वल टू में वो वैल्यू तो चेक करता ही है कि दोनों वैल्यू सेम हो, और दूसरा उनका टाइप भी चेक करता है, जबकि ये इंटीजर टाइप है, ये आपका स्ट्रिंग टाइप है, तो इस केस में वो क्या दे देगा आपका एज अ आउटपुट फॉल्स दे देगा। तो अगर इसकी बात करते हैं तो both are equal in the value and data type. तो आपका जो चेक करता है ट्रिपल इक्वल टू में वो देखता है दोनों की वैल्यू भी सेम होनी चाहिए और दोनों का जो टाइप है वो भी सेम होना चाहिए। अगर टाइप आपका डिफरेंट हो जाएगा तो वो आपका इक्वल नहीं होगा। तो इसमें जो आपका ऑप्शन है वो आपका सी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following method can be use to display data in some form using JavaScript. JavaScript में आपका कौन सा वाला स्टेटमेंट यूज होता है आउटपुट में डेटा एक्सेस करने के लिए? डॉक्यूमेंट डॉट राइट, ये भी राइट है। कंसोल डॉट लॉग, लॉग आप कंसोल पे आपको देखना है, अलर्ट बॉक्स पे आपको देखना है, तो ऑल ऑफ द अबव। तो इसका जो आंसर रहेगा वो रहेगा आपका, ये सारे आपके आउटपुट शो करने के लिए, डिस्प्ले करने के लिए होते हैं जावास्क्रिप्ट में। नेक्स्ट है आपका H T M L document contain one root tag called. H T M L के अंदर जो रूट टैग होता है आपका, जिसके अंदर पूरा एच टी एम एल कोड आप राइट अप करते हैं, वो आपका रूट एलिमेंट होता है H T M L.
ये सारे आपके प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर के क्वेश्चन हैं, तो इन्हें देख लीजिएगा। F T P is an acronym for, F T की फुल फॉर्म क्या है आपकी? फाइल ट्रांसफर प्रोटोकॉल। तो इसको आप फाइल ट्रांसफर प्रोटोकॉल डायरेक्ट लिख सकते हैं। ये आपका फर्स्ट वाले क्वेश्चन के जो चैप्टर है उसमें भी आ सकता है, इसमें भी आपका आ सकता है। नेक्स्ट है आपका पिक दी ऑड आउट। इनमें से आपको ऑड नंबर वैल्यू जो आपका रिलेटेड नहीं है उसे पिक करना है। तो टेबल, टी आर, टी डी, ये तीनों जो है टेबल का आपका पार्ट टी आर भी होता है, टी डी भी होता है, टेबल का ही पार्ट और टेबल का ही है। फॉर्म आपका एक नई फील्ड है, तो ऑड जो है वो आपका क्या है, फॉर्म है। नेक्स्ट है what will be the output of following code. ये आपका कोड दिया है, script type text oblique JavaScript, A equal to five plus double quote के अंदर नाइन दिया है। ये आपका इंटीजर है, स्ट्रिंग है, डॉक्यूमेंट डॉट राइट में एक। अब अब जावास्क्रिप्ट की बात करते हैं, प्लस आपका कॉन्केटिनेशन के लिए हो जाता है। अगर आप डायरेक्ट प्लस इंटीजर और स्ट्रिंग को लिखेंगे तो ये कॉन्केटिनेट कर देगा इनको, और जबकि वैसे प्लस आपका एडिशन, अगर ये नाइन होता तो फाइव प्लस नाइन फोर्टीन हो जाता, बट यहाँ पर आपने डबल कोट के अंदर नाइन लिखा हुआ है तो ये स्ट्रिंग है, तो फाइव में नाइन जो है वो कंबाइन हो जाएगा, तो इसमें जो आउटपुट रिटर्न करेगा वो आपका रिटर्न कर देगा एज अ फिफ्टी नाइन। अगर डबल कोट नहीं होता तो ये फाइव प्लस नाइन आपका हो जाता फोर्टीन। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, which of the following are the attribute of font tag. Font tag का एट्रीब्यूट आपका कौन कौन है? फेस, फॉन्ट फेस होता है आपका, फॉन्ट का साइज भी होता है, फॉन्ट का कलर भी आप राइट अप करते हैं, तो ऑल ऑफ दी अबव इसमें आपका जो है आउटपुट है। नेक्स्ट है आपका connect web page. Web pages को कनेक्ट करने के लिए आप किसका यूज करते हैं? कनेक्टर, लिंक या hyper link, number, none of the above. तो आप जब एक पेज को दूसरे पेज से लिंक करते हैं तो उसे हम लोग बोलते हैं hyper linking. Hyper linking A H R E F, उसे कैसे लिखते हैं आप? A H R E F, H R E F आप लिखेंगे एंड देन उसके बाद आप यहाँ पर लिंक दे देंगे और उसके बाद जो भी आप जिससे भी आप उससे लिंक करना है वो आप डिफाइन कर देंगे। The attribute add space within each cell, हर एक सेल के बीच में आपको स्पेस देना है तो उसके लिए आप यूज करते हैं सेल पैडिंग को। सेल स्पेसिंग आपका आउटसाइड एरिया होता है, सेल पैडिंग आपका इनसाइड में आपको स्पेस देना है तो उसके लिए आप पैडिंग का यूज करेंगे। Which one of the following is not a keyword in JavaScript. JavaScript में इनमें से कौन सा आपका कीवर्ड नहीं होता है? इफ आपका कीवर्ड है, कीवर्ड मीन्स रिजर्व वर्ड है जो पहले से डिफाइन है, इन्हें आप यूज नहीं कर सकते कहीं भी। विद भी है आपका, डिबगर भी आपका पहले से कीवर्ड है, जबकि आपका ये जो है यूज स्ट्रिक ये कीवर्ड नहीं है, तो इसका जो ऑप्शन आएगा आपका वो आ जाएगा डी। तो जो आपका कीवर्ड नहीं है वो कौन सा नहीं है आपका यूज स्ट्रिक।
नेक्स्ट क्वेश्चन है how to insert an image in H T M L. H T M L पे अगर आपको इमेज एंटर करनी है तो उसके लिए आप कौन सा टैग यूज करते हैं, कैसे करते हैं? तो image S R C, then यहाँ पर आप, अ, इमेज का नेम जो भी आपकी एक्सटेंशन होगा वो दे देंगे। पी एन जी फुल फॉर्म है portable network graphic, J P G, M P G जो भी आपको देनी है वो आप यहाँ पर दे देंगे। The H T M L attribute use to define the inline style. Inline style आपको राइट अप करनी है तो उसके लिए आप क्या यूज करेंगे, उसके लिए आप टैग यूज करते हैं style, S T Y L E, style का यूज करके आप इंटरनल सी एस एस लगा सकते हैं। Which of the following is the correct syntax to display the hyperlink without any underline. अब आपको अंडरलाइन नहीं देना है हाइपरलिंक के लिए, तो उसमें आप क्या करेंगे, ये सी एस एस की प्रॉपर्टी है तो आप यहाँ पर लिखते हैं टेक्स्ट डेकोरेशन नन, तो इसमें जो आउटपुट आपका आएगा वो आएगा text decoration none. The CSS property used to specify the transparency of element को ट्रांसपेरेंसी डिफाइन करनी है तो उसके लिए आपके पास होती है ओपेसिटी। ओपेसिटी आपका डिफाइन करता है कि आपका जो एलिमेंट है वो ट्रांसपेरेंट आपको शो हो। Which element can be generated when the, uh, mouse leave an event. जब आपका माउस लीव कर जाता है तो उसको कौन सा इवेंट कहते हैं? ये माउस इवेंट है आपके, माउस आउट है, डाउन है, मूव है, ओवर है, तो लीव करेंगे तो mouse on mouse out event आपका उस समय काम करता है, मीन्स आपने माउस को आउट अप कर दिया है। Are the negative value allowed in the padding property. Padding property में नेगेटिव वैल्यू आप अलाउड कर सकते हैं? नो, कभी भी पैडिंग एंड मार्जिन में आप नेगेटिव वैल्यू नहीं डालेंगे, उसमें हमेशा आप पॉजिटिव वैल्यू ही एंटर करेंगे। नेक्स्ट है in which H T M L element we put the JavaScript code. JavaScript code कैस-, कैसे आप इसमें पुट कर सकते हैं? आ, तो आप स्क्रिप्ट लिखते हैं, स्क्रिप्ट से आप डायरेक्टली जावास्क्रिप्ट का कोड जो है वो राइट अप कर सकते हैं। तो script type text oblique JavaScript इस टाइप से, ये भी आपका रॉन्ग है, ये भी आपका रॉन्ग है, ये सी एस एस भी आपका रॉन्ग है। तो इसमें जो राइट है आपका वो है as a script tag. Next है JavaScript code can be return in. JavaScript का कोड आप कैसे रिटर्न कर सकते हैं? JavaScript file dot J S file आप बना दीजिए, H T M L document directory आप क्रिएट कर लीजिए, JavaScript, uh, file and H T M L document directory दोनों भी आप क्रिएट कर सकते हैं, स्टाइल शीट। तो इसमें आप दोनों जावास्क्रिप्ट फाइल भी आप क्रिएट कर सकते हैं एंड जावास्क्रिप्ट दोनों फाइलों को आप यहाँ पर क्रिएट कर सकते हैं। तो इसका राइट ऑप्शन है आपका JavaScript file and H T M L document. JavaScript की आप एक्सटर्नल फाइल भी क्रिएट कर सकते हो और एच टी एम एल डॉक्यूमेंट, इसमें आपका दोनों अलग-अलग दे रखे हैं, तो यानी ये भी, ये भी आप क्रिएट कर सकते हैं, बट आपको ऑप्शन देना है तो दोनों तरीके से आप इसमें क्रिएट कर सकते हैं। नेक्स्ट है आपका इनपुट इज, इनपुट क्या है आपका, फॉर्मेट टैग है, एम्प्टी टैग है, ऑल ऑफ दी अबव है, नन ऑफ दिस है। तो ये एक एम्प्टी टैग है, इसमें कोई भी आपकी वैल्यू नहीं है, तो ये एम्प्टी टैग होता है क्योंकि स्टोरेज का काम अभी आपका ये नहीं कर रहा है as a empty tag.
Which is the correct way to connect out something in H T M L. H T M L में जब आप कमेंट देते हैं, सॉरी कमेंट आप देते हैं तो उसके लिए राइट टैग कौन सा है आपका, तो यूजिंग ये exclamatory mark double dash and double dash आप देंगे तो इसके थ्रू आप कमेंट इसमें राइट अप कर सकते हैं। ये एच टी एम एल के कमेंट है। नेक्स्ट है how to select the element with, how to select the element with the class name example. किसी एलिमेंट को आपको सेलेक्ट करना है क्लास के नेम एग्जाम्पल के थ्रू, कैसे आप सेलेक्ट करेंगे, तो उसके लिए आपके पास सी ऑप्शन है डॉट एग्जाम्पल, डॉट एग्जाम्पल के थ्रू आप सेलेक्ट कर सकते हैं क्लास को, तो इसका ऑप्शन है आपका सी। नेक्स्ट है आपका which of the following is the correct syntax to select all paragraph element in a div element. Div के अंदर आपको हर एक पैराग्राफ एलिमेंट को सेलेक्ट करना है तो उसके लिए आप कौन, क्या आपका ऑप्शन रहेगा, तो इसमें आपका फर्स्ट वाला ऑप्शन है जिसके थ्रू आपके डिव के अंदर जितने भी पैराग्राफ होंगे उन सबकी प्रॉपर्टी को आप सेम क्रिएट कर सकते हैं। नेक्स्ट है JavaScript ignores new line, tabs, space. New line भी आपका इग्नोर करता है, टैब को भी, ये सभी को इग्नोर करता है, तो यहाँ पर ऑप्शन आपका आ जाएगा डी। नेक्स्ट है आपका which one is the mandatory attribute of the image tag. Image tag के अंदर मैंडेटरी क्या है आपका, एस आर सी है, एच आर ई एफ है, आई डी है या ऑल्ट है। तो एस आर सी यानी इमेज को देना, सोर्स आपको देना, ये इंपॉर्टेंट है, विदाउट सोर्स आपका इमेज जो है वो वर्क नहीं करेगा। G I F stand for graphical graphics interchange format, ये आपका है graphic interchange format, G I F आपका इमेज फाइल फॉर्मेट है आपका। Next, which JavaScript method is use to write H T M L output. H T M L output write up करने के लिए आप कौन से वाले एलिमेंट को यूज करते हैं, method is use to H T M L output, तो यहाँ पर आप यूज करते हैं document dot write. Console dot log तो आपका कंसोल पे रिप्रिंट करने के लिए करते हैं, बट अगर आपको प्रॉपर एच टी एम एल का आउटपुट रिटर्न करना है तो वो डॉक्यूमेंट डॉट राइट पे ही आप करेंगे। नेक्स्ट है which JavaScript method is use to write on browser console. अब ब्राउजर कंसोल पे आपको राइट अप करना है तो उसके लिए आप कंसोल डॉट लॉग का यूज करते हैं, जो आपका कंसोल पे रिटर्न करता है और प्रॉपर ब्राउजर पे आपको रिटर्न करता है वो करता है कंसोल डॉट राइट। नेक्स्ट है आपका which of the following C S S property is use to add shadow to the text. Text पे शैडो आपको राइट अप करना है तो उसके लिए आपके पास होता है टेक्स्ट शैडो। टेक्स्ट शैडो आपका ऑप्शन है सी एस एस का, जिसके थ्रू आप शैडो डिफाइन करते हैं अपने टेक्स्ट पे। The C S S property use to specify the transparency of the element. Element को ट्रांसपेरेंसी प्रोवाइड करनी है तो उसके लिए आप क्या यूज करते हैं, ओपेसिटी। ओपेसिटी का यूज करके आप ट्रांसपेरेंट क्रिएट कर सकते हैं किसी भी टेक्स्ट को। In JavaScript single line comment begin with, single line comment जो होता है वो आपका डबल स्लैश से स्टार्ट होता है जावास्क्रिप्ट में।
What is the default value of an unauthorized variable? किसी भी अनऑथराइज वेरिएबल की जो डिफ़ॉल्ट वैल्यू होती है वो क्या होती है आपकी, वो होती है अनडिफाइंड। आपने डिफाइन ही नहीं किया, आपने वैल्यू डिफाइन नहीं की, इंटीजर ए लिख दिया है और इसको प्रिंट कर दे रहे हैं आप ए को, सॉरी वेर आपने लिखा है यहाँ पर, वेर के थ्रू आप डिफाइन करते हैं जावास्क्रिप्ट में, ए लिखा और डॉक्यूमेंट डॉट राइट में ए को प्रिंट कर दिया है, तो यहाँ पर वो अनडिफाइंड आपका आउटपुट जो है वो रिटर्न कर देगा। Which is the exponential operator in JavaScript? Exponential आपको फाइंड आउट करना है, पावर फाइंड आउट करनी है, तो उसके लिए आपके पास यूज होता है as a double star. Exponent आपको फाइंड आउट करना है तो आप डबल स्टार से डिनोट कर सकते हैं। The main container for T R, T D and T H, table row, table data and table heading, इन सब के लिए आपका टेबल जो है वो मेन आपका इसका कंटेनर टैग होता है, तो टेबल के ही ये सब पार्ट होते हैं। नेक्स्ट है आपका which of the following will not be found in the head section. Head section के अंदर आपका क्या नहीं होता है, मेटा टैग होता है, आपका टाइटल होता है, बट टेबल जो है वो नहीं होता है आपका हेड सेक्शन के अंदर, तो इसका ऑप्शन आपका है हेड, सॉरी हेड के अंदर आपका टेबल जो है वो नहीं होता है। Next, which JavaScript operator is use to determine the type of a variable. Variable का टाइप आपको फाइंड आउट करना है, तो उसके लिए देखिए type of, type of, type of, सब जगह size of, type of, type of है, बट कहीं पर कैपिटल स्मॉल है, तो हमेशा याद रखिएगा जब टाइप ऑफ आपका होता है तो सारे वर्ड आपके स्मॉल में ही रहते हैं, तो इसका ऑप्शन आपका फर्स्ट हो गया। यहाँ पर ओ कैपिटल है, टी कैपिटल है, ओ कैपिटल है, साइज ऑफ तो आपका होता ही नहीं है, तो टाइप ऑफ जो होता है उसके थ्रू आप साइज फाइंड आउट करते हैं। Which keyword is use to define a JavaScript function? JavaScript function define करने के लिए आप यूज करते हैं फंक्शन, फंक्शन देन फंक्शन का नेम एंड उसके बाद आप फंक्शन की प्रॉपर्टी को डिफाइन करेंगे, तो फंक्शन कीवर्ड आप यूज करते हैं। नेक्स्ट है how many list of H T M L is, there are three types of list, order list, unorder list, unorder list and तीसरी आती है आपकी डिस्क्रिप्टिव लिस्ट, डेफिनेशन लिस्ट भी बोलते हैं हम इसको, डीएल भी बोलते हैं, डिस्क्रिप्टिव लिस्ट। तो तीन टाइप की आपकी लिस्ट होती है एच टी एम एल के अंदर। नेक्स्ट है आपका what does V link means. V link means होता है आपका विजिटेड लिंक, मतलब उस पर आपने विजिट कर लिया है, इसको बोलते हैं आपका विजिटेड लिंक। नेक्स्ट है आपका Angular JS is a JavaScript framework, is true and false. This is true, is a framework of JavaScript. JavaScript का आपका फ्रेमवर्क है एंगुलर जेएस। नेक्स्ट है आपका which event is related to the keyboard. Keyboard से रिलेटेड इवेंट, की कीबोर्ड का इवेंट जो है वो है की प्रेस इवेंट।
की डाउन आपका कोई इवेंट नहीं होता है, तो आपका जो ऑप्शन है यहाँ पर ऑन की प्रेस इवेंट, जैसे की को प्रेस करें कुछ एक्शन आपका परफॉर्म हो तो वो आपका होता है कीबोर्ड का इवेंट। नेक्स्ट है what is the name of the location address of the hypertext document. Hypertext document का लोकेशन एड्रेस जो होता है वो होता है आपका uniform resource locator. Uniform resource locator के थ्रू आप एड्रेस फाइंड आउट करते हैं अपने लोकेशन का। नेक्स्ट है which tag is use to display text in title bar of a web document. Web document के टाइटल बार पे आप display text in bar of a document, तो टाइटल टैग के थ्रू आप क्या देख सकते हैं, टाइटल डिस्प्ले कर सकते हैं वेब डॉक्यूमेंट पे, टाइटल बार पे। Photoshop file are actually save as file. Photoshop की जो फाइल होती है वो होती है पीएसडी फॉर्मेट में। पीएसडी फॉर्मेट में ही आपकी जो है फाइल जो है वो सेव होती है। जेपीजी, जेपीजी की फुल फॉर्म है joint picture expert group, PDF portable document file format, PNG portable network graphics, PSD है आपका Photoshop standard data. Verification of a login name and password is known. आप वेरीफाई करते हैं लॉगिन नेम पासवर्ड, आपका यूजर नेम एंड पासवर्ड जो है वो ऑथोराइज है या नहीं है, उसको बोलते हैं आपका ऑथेंटिकेशन। तो वहाँ पर आप ऑथोराइज चेक करते हैं कि अथॉरिटी आपका यूजर जो है वो ऑथोराइज है या नहीं है। And last question is G U I stand for. G U I is a graphical user interface. Graphical user interface जो है वो इसका आपका आंसर है, ग्राफिकल यूजर इंटरफेस। तो ये आपके 50 क्वेश्चन थे आपके वेब डेवलपमेंट के। नेक्स्ट 50 क्वेश्चन हम लोग नेक्स्ट ट्यूटोरियल में देखेंगे। Thank you student.